जागते रहो फेस्टिव सीजन में ग्राकों को रिजाने के लिए e-commerce कंपनिया बंपर डिसकाउंट दे रही हैं कंपनियों के offers का फायदा उठाने के लिए लोग जम कर शॉपिंग कर रहे हैं जब आप क्रेडिट का फूरा पेइमेंट ड्यू डेट यानि तैस समय पर करें अगर आपने क्रेडिट कार्ड बिल का समय पर भुखतान नहीं किया तो इस शॉपिंग का डिसकाउंट महगा पड़ सकता है इसलिए अगर आप क्रेडिट कार्ड का इस्तिमाल करते हैं तो इसकी बकाया राशी पर ब्याज कैसे लगाया जाता है इस बारे में अच्छी तरह से समझ लें सबसे पहले समझते हैं कि इस बार आउनलाइन शॉपिंग का ट्रेंड कैसा है Global Research Agency Datum Intelligence की रिपोर्ट के मताबिक इस साल फेस्टिव सीजन में 26-28 सितंबर के बीच यानी महज 3 दिन में लोगों ने 26,000 करोड उपे की ऑनलाइन शॉपिंग की शॉपिंग का ये आँखड़ा पिष्टे साल की तुनला में 26 फीसद जादा है रिपोर्ट के मताबिक भारत में इस साल फेस्टिव सीजन में एक लाक करोड उपे से जादा की ऑनलाइन शॉपिंग होने का अनुमान है खास बात ये है कि अब महानगरों में ही नहीं बलकि छोटे शहरों में भी क्रेड़ कार्ड के जरीए जम कर ख़जारी की जा रही है अगर आप शॉपिंग के लिए क्रेड़ का इस्थमाल कर रहे हैं तो आपको बिल पेमेंट के लिए 50 दिन तक का समय मिलता है जब बिल जनेरेट होता है तो आपके पास दो तरह से अमाउंट पे करने का आप्षिन होता है पहला Total Outstanding Amount और दूसरा Minimum Amount Due Minimum Due पूरे बिल के Total Outstanding Amount यानि कुल बकाय राशी का करीब 5 पीसद होता है जब लोगों के पास पैसे नहीं होते तो वो minimum amount due ही पे करते हैं ऐसे में ब्याज के रूप में बड़ा खामियाजा भुवतना पड़ता है दरसल नियमों के तहट अगर आप minimum amount payment करते हैं तो shopping यानि transaction की तारीक से ब्याज वसूल आ जाता है credit card पर ब्याज दर को bill statement में annual percentage rate यानि APR के जरीए दर्शाया जाता है इससे साफ दाहिर होता है कि ये ब्याज पूरे साल के लिए लागू होता है लेकिन इसकी गणना रोजाना के हिसाब से होती है credit card के कर्च पर सालाना 42 से 48 पीसद तक ब्याज वसूल आ जाता है credit card के बकाये पर ब्याज की गणना कैसे की जाती है इसे एक उधारन से समझते हैं मान लिजे अमित ने 5 सितंबर 2024 को credit card से 50,000 रुपे की shopping की और card की statement date 7 सितंबर 2024 है जबकि due date 27 सितंबर है अमित के पास जो बिल आया है उसमें उन्हें 5 पीसद के हिसाब से 2500 रुपे minimum amount चुकाने का option मिला है अगर अमित minimum amount पे करते हैं तो उन्हें 5 सितंबर से 27 सितंबर तक 50,000 रुपे पर ब्याज चुकाना होगा उन्हें interest free period का लाब नहीं मिलेगा 27 सितंबर से अगली statement की तारीक यानि 7 अक्टूबर तक कुल 10 दिन के लिए 47,500 रुपे पर ब्याज देना होगा यानि कुल ब्याज में shopping की तारीक से minimum payment की तारीक तक कुल राशी पर ब्याज जमा minimum payment की तारीक से अगली statement की तारीक तक बकाय राशी पर ब्याज लगेगा बकाय राशी पर उची ब्याजदर होने की वज़े से minimum payment करने से बकाय राशी में ज्यादा कमी नहीं आती अगर आप 2-4 महीने minimum amount pay करते हैं तो ब्याज पर ब्याज जुड़ता रहेगा एक समय ऐसा भी आ सकता है जब अमित कर्ज के जाल में फंस जाएंगे अगर बकाय लिमिट भी इस्तिमाल कर ली तो आगे कोई शॉपिंग भी नहीं कर पाएंगे ऐसे में festive season में credit card से शॉपिंग तो करें लेकिन लिमिट में रहकर जो बिल आए उसे due date पर चुकाने का प्रयास करें minimum amount pay करने से बचने की हर संभव कोशिश करें इस मामले में थोड़ी सी लापरवाही आपके discount पर भारी पर सकती है